एक कटोरी गर्मा गर्म इसे पी लो। खांसी जुकाम की छुट्टी हो जाएगी। कितना भी तगड़ा जुकाम हुआ है, ये इतनी लाजवाब रेसिपी है। हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इम्यूनिटी बूस्टर रेसिपी, जिसे आपको सिर्फ एक कटोरी लेना है जब आपको खांसी जुकाम हो, और आप देखेंगे आपका जो खांसी जुकाम है वो चुटकियों में गायब हो जाएगा इसे लेने के बाद। आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा, Geetakinnu recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने कुकर चढ़ा लिया है गैस पे। अभी गैस ऑन नहीं की है। मैंने यहाँ पे हाफ कप दाल ली है। ये अरहर की दाल है, इसे तुअर दाल भी बोला जाता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है। दाल में आप जानते हैं बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है। अगर बच्चे आपके दाल नहीं खाते हैं तो इस तरह की रेसिपी आप उन्हें बनाकर दीजिए, उन्हें प्रोटीन मिलेगा और प्रोटीन हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। यहाँ पे मैंने दाल को अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसके अंदर मैं दो कप पानी डाल रही हूँ, आधा कप दाल के लिए दो कप पानी। अब इसके अंदर हाफ टी स्पून मैं हल्दी ऐड कर रही हूँ। हल्का सा नमक ऐड करेंगे। नमक क्योंकि हमें बाद में भी ऐड करना है इसलिए थोड़ा ही ऐड करेंगे। एक टेबल स्पून मैं इसमें ऑयल डाल रही हूँ। आप कोई सा भी ऑयल जो यूज़ करते हैं सब्जी में वो यूज़ कर सकते हैं। अब मैं प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देती हूँ। गैस को ऑन कर देंगे और चार से पाँच सीटी इसे लगने देंगे मीडियम फ्लेम पे। अब दूसरी गैस पे हम एक इस तरह से तवा रखेंगे, कोई भी लोहे का तवा या कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं, नॉन स्टिक है जो भी है आपके पास वो यूज़ कर सकते हैं। एक टीस्पून मैंने इसमें काली मिर्च डाली है साबुत, एक टीस्पून जीरा ऐड करेंगे। काली मिर्च खांसी जुकाम के लिए बहुत ही अच्छा होता है, साथ ही जीरा भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। और यहाँ पे मैं दो लौंग ले रही हूँ। दो लौंग इसलिए ले रही हूँ क्योंकि ये भी खांसी जुकाम को दूर भगाता है। थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा, दालचीनी भी खांसी जुकाम को ठीक करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। पर यहाँ पे जो भी चीज़ें मैंने ली है बहुत कम कम क्वांटिटी में ली है, क्योंकि अभी गर्मी है, बहुत ज़्यादा हम गरम मसालों का यूज़ नहीं करेंगे, हल्का सा ही कर रहे हैं। तो यहाँ पे इसे मुझे एक से दो मिनट धीमी आंच पे हल्का सा ड्राई रोस्ट करना है। इससे क्या होता है, इसके ऑयल्स एक्टिवेट हो जाते हैं और इसका जो टेस्ट है वो बढ़ जाता है। तो यहाँ पे मैंने मसालों को ड्राई रोस्ट कर लिया है। अब इसे मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ और इसे हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद इसे पीसना है। और यहाँ पे मिक्सी के जार में अगर आपको लगे कि नहीं पिस पाएगा, कम क्वांटिटी में है, तो आप इसे बारीक बारीक कूट भी सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे एकदम बारीक पाउडर तैयार कर लिया है। तो इस तरह का बारीक पाउडर आपको तैयार करना है। मोटा मोटा करेंगे ना तो वो मुंह में आता है और वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, तो इसलिए कूट भी सकते हैं बिल्कुल बारीक बारीक। अब यहाँ पे जो दाल है वो अच्छे से पक चुकी है। प्रेशर कुकर का ढक्कन मैंने खोल लिया है। दाल पहले ही बहुत अच्छे से गल चुकी है। इसे मैं थोड़ा सा और मैश कर दूंगी क्योंकि मुझे बिल्कुल बारीक दाल चाहिए।
मोटी मोटी दाल नहीं चाहिए, एकदम इसे बारीक इस तरह से मैश कर देंगे। तभी मैंने ज़्यादा सीटी लगवाई थी ताकि दाल अच्छे से कुक हो जाए, एकदम ओवर कुक करना है हमें दाल को। तो यहाँ पे अब इसके अंदर मैं दो कप पानी डाल रही हूँ। इसको हमें बिल्कुल पतला करना है तो एक कप पानी मैंने ऐड कर दिया है, एक कप पानी मैं इसमें और ऐड करूँगी। तो यहाँ पे दो कप पानी का आपको इस्तेमाल करना है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और ये हमारा दाल का मिक्सचर तैयार हो जाएगा। इसे रख देंगे साइड में। यहाँ पे मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है जिसमें मैं दो टेबलस्पून तेल डाल रही हूँ। यहाँ पे आप सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे कनोला ऑयल यूज़ किया है। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ सरसों के बीज, एक टीस्पून। सरसों के बीज को अच्छे से क्रैकल होने देंगे, चटकने देंगे, साथ ही हींग डालेंगे। हींग हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, हमारे हाजमे के लिए बहुत अच्छी होती है। साथ ही मैंने करी पत्ता डाल दिया है और करी पत्ता भी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। हरी मिर्च डालेंगे, दो से तीन हरी मिर्च। यहाँ पे मैं कोई भी मसालों का यूज़ नहीं करूँगी, इसलिए मैं सिर्फ हरी मिर्च यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, जो कि बहुत अच्छी होती है आँखों के लिए। और यहाँ पे मैंने एक बड़ा साइज़ का लाल टमाटर रफली चॉप करके डाल दिया है। तो जो भी चीज़ें मैंने अभी तक डाली है सारी ही हेल्थ के लिए बहुत अच्छी है। और यहाँ पे हम, मैंने जैसे पहले कहा कि बहुत मसालों का हम यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि वो हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते हैं। तो यहाँ पे टमाटर मैंने डाल दिया है। अब इसके अंदर मैं हल्का सा नमक और डाल दूँगी क्योंकि पहले भी हमने ऑलरेडी दाल में नमक यूज़ किया था। तो थोड़ा सा नमक मैंने यहाँ पे और डाला है, टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। हाफ टी स्पून मैं इसमें हल्दी ऐड कर रही हूँ और हल्दी भी एंटीसेप्टिक एंटीबायोटिक होती है जो कि हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है और खांसी जुकाम के लिए भी बहुत ही अच्छी होती है। तो अब इन सारी चीज़ों को पकने देते हैं। इसे पाँच मिनट के लिए मैं कवर कर देती हूँ लो मीडियम फ्लेम पे, जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं टमाटर बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। मैं इसे थोड़ा थोड़ा मैश कर देती हूँ। तो अच्छे से मैश कर दीजिएगा क्योंकि टमाटर मुंह में आते हैं तो अच्छे नहीं लगते हैं। जितना अच्छे से मैश करेंगे ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। तो मैंने टमाटर को मैश कर दिया है। अब क्या करेंगे, इसके अंदर मैं एक टीस्पून धनिया पाउडर डाल रही हूँ, इसे भी मिक्स कर देंगे। और धनिया भी सेहत के लिए अच्छा होता है, कोई इसमें मतलब नुकसान वाली चीज़ नहीं होती है। अब इसके अंदर मैं ये मसाला ऐड कर दूंगी जो हमने पीस के रखा था। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा मसाले मैंने कुछ भी यूज़ नहीं किए, सिर्फ वही मसाले यूज़ किए हैं जो कि हमारी खांसी जुकाम के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। इसे भी हल्का सा पका लेंगे, बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। कुछ सेकंड्स के लिए मैंने इसे पकाया है। अब जो दाल का मिक्सचर था जो हमने तैयार करके रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे।
तो यहाँ पे मैंने दाल भी ऐड कर दी है, जो कुकर में थोड़ी सी दाल लगी हुई है उसमें भी पानी ऐड करके मैं वो भी ऐड कर देती हूँ। तो ये जो मिक्सचर होने वाला है यहाँ पे हमें एकदम पतला चाहिए। अब आप सोच रहे होंगे क्या मैं कोई दाल बना रही हूँ, क्या मैं सांभर बना रही हूँ, तो मैं ऐसा कुछ भी नहीं बना रही हूँ। मैं बना रही हूँ साउथ इंडियन रेसिपी रसम, जो कि खांसी जुकाम के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है, इम्यूनिटी बूस्टर होती है। तो यहाँ पे मैंने इसे ढक के दो तीन मिनट के लिए पका लिया है और ये काफ़ी अच्छे से पक चुका है। अब इसके अंदर मुझे इमली का पानी डालना है। बहुत सारे लोग कहेंगे कि इमली का पानी नहीं हेल्थ के लिए अच्छा होता है, तो ऐसी बात नहीं है। अगर आप इमली का पानी नहीं डालना चाहते हैं तो इसमें आप नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं गैस बंद करने के बाद। यहाँ पे मैं इसमें दो चम्मच घर का बना हुआ सांभर मसाला डाल रही हूँ। वैसे रसम पाउडर डाला जाता है, पर हम लोगों के घर में रसम पाउडर मिलेगा नहीं, इसलिए मैंने यहाँ पे सांभर मसाला डाला है। और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप सांभर मसाला की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर सीखना चाहते हैं घर में कैसे बनाते हैं सांभर मसाला, तो मैं वीडियो का लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चेक कर ज़रूर करिएगा। बहुत ही बढ़िया सांभर मसाला तैयार होता है। तो यहाँ पे जो हमारा रसम है वो रेडी हो गया है। मैंने एक दो मिनट इसे और पका लिया था और इसे पतला ही रखना है, गाढ़ा नहीं करना है। लास्ट में थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और हरा धनिया तो हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो यहाँ पे मैंने हरा धनिया भी डाल दिया है और ये हमारा रसम तैयार हो गया है। इसे आपको लेना कैसे है, गर्मा गर्म, जैसे हम सूप पीते हैं ना, बिल्कुल ऐसे ही गरम गरम आपको इसे पीना है। जब भी आपको लगे कि खांसी जुकाम हो गया है, मुझे गारंटी है कि आप जब खांसी जुकाम नहीं भी होगा ना, तब भी इसे पीना पसंद करेंगे, क्योंकि स्वाद में इतना लाजवाब है। इसे आप वैसे भी पी सकते हैं और एक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक है। जब भी मन करे आप इसे पीजिए। और सर्दियां आ रही हैं, सर्दियों में भी इसे पिएंगे तो आपको बहुत ही कंफर्टेबल फील होगा, गरम-गरम अच्छा लगेगा पीने में और साथ ही इम्यूनिटी तो आपकी स्ट्रॉन्ग होगी ही इसे पीने के बाद। और खांसी जुकाम से तो हमेशा के लिए बचे रहेंगे अगर आप इसे रेगुलर पीते हैं। अगर खांसी जुकाम हो भी गया है तो भी आप इसे ले सकते हैं और इसे गर्मा गर्म ही लेना है, ठंडा करके मत लीजिएगा। बहुत ही असरदार है और साउथ में इसे बहुत ज़्यादा पिया जाता है, अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको पसंद आएगी। टेस्ट में भी लाजवाब है, साथ ही हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी है। तो इस तरह के और भी home remedies देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारी home remedies मैं लेकर आती हूँ। आपको किस चीज़ के लिए चाहिए वो भी लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ।